इस दा डाइग्राम ओफ हुमन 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 डाइग्राम तो इसे के बारें बात करते हैं सबसे पहले यहां पर इस इस दा माउथ यह हमारा माउथ होता है और माउथ के अंदर ही यहां पर ब्लैंक स्पेस बेसिकली प्रेजेंट होता है आप लोगो ने 9th class में पढ़ा होगा जोभी ब्लैंक स्केश होता है उसकता हम लोग पर केविटी बहुते हैं आप देखें, मौथ खाली है, मूँ खाली है, बर्गर तो ने रख रहा मूँ में, इसके मलब मौथ कैविटी, मौथ कैविटी is also termed as oral cavity and it is also termed as बगकल कैविटी, यह होती है basically nasal openings, जिनको हम बोलते हैं यहाँ पर nose frills, और नाप के अंदर के हम लोग यहाँ पर देखते है, passage होता है, cavity होती है, that is termed as nasal cavity, और यही पर एक passage present होता है, जिसको हम बोलते हैं यहाँ पर nasal passage, और यह जो oral cavity होती है, हम लोग यहाँ पर देखते है, oral cavity भी basically present होती है, हमारे पास यहाँ पर जो है oral passage, this is oral passage, और हम लोग यहाँ पर क्या देखते हैं, कि nasal passage और oral passage जिस point पर connect होता है, यहाँ पर दोनों के दोनों connect है, इसी reason को हम लोग यहाँ पर बोलते हैं, pharynx, this is turned as pharynx, अब जो nasal passage open होता है pharynx के अंदर, nasal passage हमारा open होता है pharynx के अंदर, this is turned as, nasal pharynx, और जो mouth का रिजन ही हाँ पर connect हो रहा है हमारे पास, this is turned as, oral passage, तो food enter करता है, यहाँ पर mouth के अंदर, और देन उसके बाद वहाँ पर जाए, food का सबसे पहला physical direction होता है, यहाँ पर हमारे पास present है, food pipe, and food pipe को ही हम लोग यहाँ पर बोलते है, isophilus, यहीं पर हमारे पास present है, wind pipe, and wind pipe is turned as, tracking, अब मकर तो mouth से जो है, food entry मारे रहाँ पर food pipe के अंदर, food pipe के अंदर, through this opening, food pipe के ओपर एक opening present होती है, and this is turned as, bullet, food amount से food pipe के अंदर entry मारे किसके तू, gullet के तू, और यहाँ पर wind pipe के ओपर opening होती है, इस ही को हम लोग यहाँ पर बोलते है, और यहाँ पर wind pipe और food pipe, इन दोनों के बीच में हम लोग क्या देखते है, यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर wind pipe, अब हम लोग यहाँ पर क्या देखते है, जो एपीग्लोटीस होता है, यह बेसिकली करता है, इस हम लोग विड़ कर लेके देखते हैं, इस हम लोग क्या देखते हैं, यह जो एपीग्लोटीस होता है, इसकी movement होती है, इसके अंदर movement होगी, यह कभी हमारा आजाएगा, कि यहां पर आइएंट सब्सक्राइए पर खाना खाने बोलते हैं कि जादा जादा बलब खाना खाने अगर बोलते हैं तो फूड जो होता है वो आपका wind pipe के देरे entry कर जाता है थोड़ा सा धसका भी लग जाता कर बार वो तो हमारी body का system ऐसा बनावा है कि उपर का जो passage होता ब्लोग हो जाता है नीचे से pressure create होता है suction pressure type जो उस food को push करता है बाहर की तरफ वो बाहर निकल जाता है मालनी जगर वो फूड आपका food pipe से बाहर नहीं निकलता है within 60 seconds बहुत ज्यादा बोल रहो और रिकम डेट आपकी जान जा सकते है तो फूड एंट्री कहाँ पर मारता है हमारा wind pipe के इंदर food चला जाता है एक तो मोद हो जाएगी और बेशती होगी अलगाप लोगी बेशती कैसे होगी हमालों कोई पूछे गरी क्या होगया तरफ चली कैसे मर गया आदमी क्या बोलोगे यहीं पर एक मसल प्रेजंट है जिसको हम बोलते हैं यहां पर स्विंचर मसल्स अगे स्विंचर मसल्स कहां प्रेजंट है हमारा इसोफाइगस जो है वहां पर और फूर जो है वो आपका मांट से इसोफाइगस से होता है कहां एंट्री मारेगा स्टमक की अंदर इस तमक का ही दूसरा नाम होता है यहां पर का इस सब्सक्राइगस मसल्स काम नाम होता जाता दर फूड एंट्री माल जाता है हमारे यहां पड़ जाया है इस डाइगरां की लेविलिंग करता जन उसके पूरी क्रोस्स का मैं एस टेंग भी करेंगे बन बाई बन गड़ गोड़ फूड स्टमक के अंदर एंट्री माले गाजा आत्मेर रखना तो इस वज़े से में है इससे जायओा है इसका जायओ क्या बन गड़ जायओ को शायओ इसक्ता तो डेंगरां थेपाई जाओ